Hello friends, very good morning to all of you and welcome. दोस्तों, Bihar DElEd एडमिशन सत्र 2020-22 में नामांकन के लिए 13 जनवरी को प्रोविजनल merit list पब्लिक किया जाएगा। इस merit list में उन सभी स्टूडेंट का नाम शो करेगा जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन किया है। अगर ऑनलाइन आवेदन करते समय किसी भी प्रकार की त्रुटि हुई है मार्क्स डिटेल को फिलअप करने में, तो आप उसे 13 जनवरी से आपत्ति देकर सुधार कर पाएंगे। और सुधार करने के पश्चात आप सभी का 27 जनवरी को फाइनल merit list तैयार किया जाएगा। फाइनल merit list में उन सभी स्टूडेंट का नाम आएगा जिन्होंने सही सही फॉर्म को फिलअप किया है, साथ ही साथ जिनका आपत्ति देने के बाद सुधार हो चुका है मार्क्स डिटेल में, तो वैसे सभी स्टूडेंट का फाइनल merit list तैयार किया जाएगा। अगर मान लेते हैं कि मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में कोई कॉलेज है, उस कॉलेज में 3000 स्टूडेंट का फाइनल merit list में सिलेक्शन हुआ है और 100 सीटें हैं, तो 100 सीट के लिए सभी कैटेगरी वाइज स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा, यानी कि सेलेक्टेड merit list तैयार किया जाएगा। अगर मान लेते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 10% सीटें हैं, तो इसका मतलब 10 सीटें ईडब्ल्यूएस में हैं, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जितने स्टूडेंट होंगे ऊपर से 10 ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को सेलेक्ट कर लेंगे। समझ रहे हैं इस बात को? अगर 10 सीटें हैं ईडब्ल्यूएस में, तो फाइनल merit list में जितना भी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के स्टूडेंट हैं, तो ऊपर से 10 कैंडिडेट को सेलेक्ट कर लेंगे, केवल और केवल ईडब्ल्यूएस वाले को, तो उसको जो है सिलेक्शन लिस्ट में शामिल किया जाएगा। उसके बाद जब सिलेक्शन लिस्ट पब्लिक किया जाएगा तो उसके बाद आप सभी नामांकन लेने के लिए काउंसलिंग करवाएंगे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीतामढ़ी के फाइनल सिलेक्शन merit list के संबंध में, जिसमें आप सभी को पता चलेगा कि कितना कैटेगरी वाइज कट ऑफ गया है, साथ ही साथ शेड्यूल के बारे में भी समझेंगे। इसके लिए सबसे पहले आप अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर सर्च कीजिए Kosi Study dot com. आपका कुछ इस तरह से होम पेज ओपन होगा। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी देख पाएंगे Bihar DElEd final merit list 2020 और डिस्ट्रिक्ट वाइज गवर्नमेंट college link update. Simply आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। नीचे आने के बाद आप सभी को सारी जानकारी एक साथ मिल पाएगी, कब क्या होने वाला है सारी जानकारी यहाँ पर इन्फॉर्म किया गया है। साथ ही साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लगेगा ये सारा डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार कर लेना है। साथ ही साथ जाति, आवासीय और आय ये ज़रूर अभी बनवा लीजिए, अगर करंट वाला नहीं है तो, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी काउंसलिंग में। और साथ ही साथ अनुमंडल से वेरीफाई ज़रूर करवा लीजिए।
इसके बाद आप सभी नीचे आएंगे तो सभी डिस्ट्रिक्ट का गवर्नमेंट कॉलेज का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप सभी merit list को डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं आपके डिस्ट्रिक्ट का नेम, कॉलेज का नाम, कितना सीट है, प्रोविजनल merit list जो अपडेट होने वाला है 13 जनवरी को, वो आप सभी को यहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ 2019 का कट ऑफ merit list कितना गया था, कहाँ का, वो सारा लिंक भी आप सभी को यहाँ पर मिल रहा है। तो सिंपली आप यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कीजिए। जैसे कि आज हम आप सभी के सामने सीतामढ़ी की बात करने वाले हैं। तो नीचे आएंगे तो आप सभी को यहाँ पर सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट में एक DIT कॉलेज है जहाँ पर 100 सीटें हैं। तो प्रोविजनल merit list 13 को आएगा तो वह वो आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और फाइनल सिलेक्शन merit list यहाँ से हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो Pdf डाउनलोड होने के पश्चात आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। तो ये सीतामढ़ी DIT कॉलेज के द्वारा प्रकाशित किया गया सत्र 2019 से 21 में नामांकन के लिए फर्स्ट सिलेक्शन merit list है, जो साइंस सब्जेक्ट के लिए प्रकाशित किया गया है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं लॉ कटअप की। तो कैटेगरी वाइज लॉ कटअप की बात करें तो यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट में अगर ईबीसी की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट का ईबीसी में सबसे लो कटअप जो रहा है वो 68.5% रहा है। जनरल की बात करें मेल कैंडिडेट में तो इसका जो है 78.3% रहा है। उसी तरह से अगर हम बात करें एससी कैंडिडेट जो फीमेल कैंडिडेट होगा 69.4% रहा है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि सबसे लो कटअप जो रहा है वो 68.5% रहा है। तो आप मान करके चलिए 2020 में 72% या 71% से प्लस ही कैटेगरी वाइज यहाँ पर कट ऑफ रहेगा, इससे ज़्यादा ही रहेगा, इससे कम आपको नहीं मिलेगा देखने को। अगर जो हैंडीकैप स्टूडेंट है तो उनका यहाँ पर कट ऑफ थोड़ा लो जा सकेगा। आगे बात कर लेते हैं मेल कैंडिडेट में जो बीसी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं इसका 73% रहा है। उसी तरह से बात करें अगर जनरल की तो जनरल में आप देखेंगे यहाँ पर मेल कैंडिडेट का, मेल कैंडिडेट में साथ ही साथ यहाँ पर हैंडीकैप स्टूडेंट की बात करें तो 73% रहा है। और उसी तरह से जनरल की अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखेंगे 78% रहा है मेल का और हैंडीकैप में 73 रहा है। आगे अगर बात करें ईबीसी में फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं सबसे नीचे में ईबीसी कैंडिडेट जो 76% के आसपास रहा है। और वहीं मेल कैंडिडेट की बात करें तो अगला स्टूडेंट जो जनरल कैटेगरी का रहा है वो 84% रहा है। तो इस तरह से जो है धीरे धीरे जो है यहाँ पर कट ऑफ देखेंगे कि बढ़ता ही गया है और ये फीमेल कैंडिडेट का हुआ। उसी तरह से आप यहाँ पर चेक कर लीजिए बीसी कैंडिडेट का फीमेल का आप देखेंगे तो 79% रहा है।
उसी तरह से अब आगे जितने भी ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको सारे स्टूडेंट का कट ऑफ यहाँ पर है ही नज़र आएगा। तो इस तरह से हंड्रेड स्टूडेंट का यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट में नाम आता है क्योंकि हंड्रेड सीट है। इसके बाद सेकेंड merit list भी आता है। सेकेंड merit list में उन स्टूडेंट को शामिल किया जाता है जो मान लेते हैं अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करवा पाते हैं या कोई डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं कर पाते हैं या केवल जो है ऑनलाइन आवेदन करके छोड़ देते हैं, उनका मन नहीं होता है बाद में एडमिशन लेने का। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो साथ साथ में बीएससी या बीए कर रहे हैं, तो वो सोचते हैं पहले बीए बीएससी क्लियर कर लें उसके बाद डीएलएड करें। क्योंकि डीएलएड और ग्रेजुएशन दोनों रेगुलर कोर्स है तो कोई एक ही कोर्स आप एक टाइम में कर पाएंगे। अगर आप डीएलएड रेगुलर से करते हैं तो ग्रेजुएशन को आपको इग्नू से करना होगा, तभी जो है दोनों सर्टिफिकेट आपका वैलिड होगा, नहीं तो आप फंस फंस सकते हैं अगर कोई क्लेम कर देता है बाद में तो। तो इस तरह से आप इस Pdf को डाउनलोड कर लीजिए और एक बार खुद से चेक कर लीजिए कि आप किस कैटेगरी से हैं और उस कैटेगरी का कितना कट ऑफ रहा है। तो इस तरह से मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और नेक्स्ट वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं पटना डिस्ट्रिक्ट के प्राइवेट कॉलेजों में डायरेक्ट एडमिशन ले तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें हम डिटेल में बताए हैं कि आप कैसे एडमिशन ले पाएंगे, कौन सा कॉलेज है, कितना फ़ी लगेगा, रेगुलर क्लास करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा। तो उसके संबंध में एक विस्तार से हम वीडियो बनाए हैं, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज़रूर इस वीडियो को एक बार देख लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।